गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? बच्चों, जैसे कि आपको पता है कि आज है सोमवार और सोमवार को आपकी दो वर्कशीट्स आती हैं, हिंदी और ईवीएस। तो ये है आज की ईवीएस की वर्कशीट। यहाँ पे डेट लिखेंगे अपनी ट्वेंटी फाइव टेन यानी कि अक्टूबर two thousand twenty one. Worksheet number है नाइन्टी सिक्स। क्लास थ्री अपना स्टूडेंट्स नेम और अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, आप सभी ने मौसम को बदलते हुए तो देखा ही होगा, जैसे कि सर, गर्मी, सर्दी, बरसात इत्यादि। अलग-अलग मौसम में हम सभी के रहन-सहन में भी बदलाव आता है। गर्मी के मौसम के बाद हमें सबसे ज़्यादा इंतज़ार सर्दी के मौसम का होता है, जिसमें हमें गर्मी से राहत मिलती है। सर्दी के मौसम में कोहरा होता है, ठंडी हवाएं चलती हैं, कई जगहों पर बर्फ़ भी पड़ती है। इस मौसम में पेड़ों पर पत्ते नहीं होते, साथ ही दिन छोटे और रातें लंबी होती हैं। आप सभी को भी सर्दी के मौसम की बहुत सी बातें अच्छी लगती हैं होंगी। तो आइए आज हम सर्दी के मौसम के बारे में जानेंगे। तो पहला प्रश्न है, बच्चों नीचे आपको सर्दियों में इस्तेमाल होने वाले वस्त्रों के कुछ चित्र दिए गए हैं। संकेत बॉक्स की सहायता से इन चित्रों को पहचान कर उनके नाम अपनी कॉपी में लिखने हैं। अब बच्चों, ये जो आपको चित्र दिए गए हैं इनके नाम लिखने हैं। ये है संकेत बॉक्स, इसमें इनके नाम हैं। नाम इंग्लिश और हिंदी दोनों में लिखे हैं, तो आप भी यहाँ इंग्लिश और हिंदी दोनों में नाम लिखेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये है पहला। पहला क्या है ये? ये है बच्चों दस्ताने, जिसको बोलते हैं मिटन्स। तो ये दोनों ही आप यहाँ नाम लिख देंगे। दूसरे नंबर पे है, क्या है ये? जैकेट, और इसको इंग्लिश में भी जैकेट ही बोलते हैं। फिर ये है मफलर, यानी कि ऊनी स्कार्फ, वूलन स्कार्फ। ये ऊनी स्कार्फ है, वूलन स्कार्फ बोलते हैं इसे। उसके बाद ये है स्वेटर, इंग्लिश में भी स्वेटर बोलते हैं। फिर ये है ऊनी टोपी, वूलन हैट। ये बूट हैं, बूट्स। ये क्या है? ये है मोजे, मोजे यानी कि सॉक्स, मोजे यानी कि सॉक्स। और ये क्या है? ये ठंड में कान में का लगाते हैं, जैसे कि आप एयरपॉड्स पहनते हो या फिर कान गाने सुनने के लिए, म्यूज़िक सुनने के लिए लगाते हो, इसी तरह ये कान को ढकने के लिए अलग से आते हैं। ये कान का मफलर बोलते हैं, इन्हें बोलते हैं ईयर मफ। ये कान को गर्माहट पहुंचाते हैं।
तो ये आप नाम अच्छे से लिख भी लेंगे और इनको अच्छे से याद भी करेंगे बच्चों। प्रश्न नंबर टू है, बच्चों, सर्दी के मौसम से हमारे रहन सहन में भी बहुत से बदलाव आते हैं। सर्दी में कुछ चीज़ें करना हमें पसंद होता है और कुछ नहीं। जब आप भी अपनी पसंद और नापसंद, अब आप भी अपनी पसंद और नापसंद नीचे दी गई तालिका में भरिए। सर्दी के मौसम में आपको क्या पसंद है? तो वो यहाँ यहाँ लिख लिए तीन चीज़ें। और सर्दी के मौसम को आपको क्या करना पसंद नहीं है या क्या चीज़ पसंद नहीं है वो आप यहाँ पे लिख दीजिए। ठीक है बच्चों? और एक एक्टिविटी भी करनी है कि घर में उपलब्ध कागज़ों की सहायता से सर्दी के मौसम से संबंधित कोई भी वस्त्र बनाएँ, जैसे हमने टोपी बनाई है। और अपने अध्यापक अध्यापिकाओं के साथ साझा कीजिए। देखिए, इसे कागज़ से बनाई है ये टोपी। तो इसी तरह आप भी कागज़ की मदद से कुछ भी सर्दी में इस्तेमाल होने वाले वस्त्र बना सकते हो। और अभिभावकों के लिए सुझाव है कि बच्चों से सर्दी के मौसम में आने वाले बदलावों पर चर्चा कीजिए एवं उपर्युक्त गतिविधि में उनकी सहायता कीजिए। और कोविड नाइन्टीन के दौरान अपेक्षित व्यवहार में से क्या है बच्चों ये कि जब भी आप बाहर जाएंगे छः फीट और दो यार्ड की दूरी बना के रखनी है, खासकर भीड़ वाली जगह पर। तो बच्चों अच्छे से आज की Evs की वर्कशीट कीजिए और कोई भी समस्या आए तो मुझे बताइए। Take care.